Hi everyone, welcome back to my YouTube channel blog with beauty. मैं हूं नेहा और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं पुलाव की रेसिपी और साथ ही साथ मैं शेयर करने वाली हूं चिकन कोरमे की रेसिपी। सो वीडियो थोड़ा लॉन्ग होगा तो वीडियो के एंड तक बनी रहे। सिंपल, बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही testy सी रेसिपी है, तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये ले लिया है कुछ प्याज, मैंने चिकन के लिए काट के रखे हुए हैं चार से पाँच प्याज, उसमें से ही कुछ थोड़ा सा प्याज मैंने ले लिया है और इसे इस तरह का गोल्डन फ्राई करके निकाल लिया है। ये गार्निशिंग करने के लिए पुलाव के ऊपर जो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देता है। और उसके साथ मैंने ले लिया है जीरा, क्योंकि मुझे पुलाव में डालने के लिए थोड़ा सा जीरा चाहिए, तो मैंने ये जीरा ले लिया है। और इसके साथ साथ मैं लूँगी कुछ खड़े गरम मसाले, तो उसमें से मैं ले रही हूँ ये लौंग, चार से पाँच लौंग ले लेना है, ये एक इलायची, दो लौंग, दालचीनी, जावित्री, और ये मैंने लिया है थोड़ा सा अदरक और इसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। और ये है तेज़पत्ता और ये है चावल, जिसको कि मैंने एक गिलास लिया है। इस, इससे मैंने नापा है एक गिलास, क्योंकि जब भी आप पुलाव बनाएं तो आप किसी ना किसी बर्तन से मेज़रमेंट करके ही बनाएं, क्योंकि मैंने ये एक गिलास चावल लिया है तो मुझे अब चाहिए दो गिलास पानी। तो मैं ये चावल को वॉश करके साइड में रख देती हूँ। अच्छे तरीके से इसे वॉश करना है और बहुत ही रगड़ के वॉश नहीं करना है, नहीं तो चावल टूट जाता है। और मैंने ये ले लिया है बर्तन जिसमें कि मैंने घी डाल दिया है, जिसमें मैंने प्याज लाल किया था, उसी रिफाइन में मैं थोड़ा सा और घी दो चम्मच ऐड कर दे रही हूँ। इससे कि पुलाव का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आप एक बार इस तरीके से एक बार ये रेसिपी ट्राई करके देखिए, ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है बट बहुत ही testy लगती है। और ये मैंने सारे खड़े गरम मसाले इसमें डाल दिए। आप देख सकते हैं पुलाव बनाना बहुत ही सिंपल है, फटाफट से जल्दी से बन जाता है पुलाव और बहुत ही testy बन के तैयार होता है। तो अब मैं इसमें चावल डाल दे रही हूँ और चावल को हल्का दो से चार मिनट या पाँच मिनट भी आप इसे फ्राई कर लें मीडियम फ्लेम में, नहीं तो ये जल भी सकता है, सड़ भी सकता है। अगर आप फर्स्ट टाइम बना रही हैं तो मीडियम फ्लेम में करके इसे फ्राई करें। इससे चावल की बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है। उसके बाद ही पानी इसमें ऐड करें तो चावल का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप देख सकते हैं मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है और ये भुन गया है मेरा चावल, आप देख सकते हैं। और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ पानी। मैंने बताया है आपको कि मैंने एक गिलास चावल लिया तो मुझे दो गिलास इसमें पानी ऐड करनी है। बिल्कुल आपका मेजरमेंट करेक्ट होना चाहिए, नहीं तो चावल गीला भी हो सकता है, नहीं तो टाइट भी हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसे पानी दे के चला दिया और इसमें अब जा, जा रहा है फाइनल फाइनली नमक। तो मैंने दो चम्मच नमक डाल दिया है।
इसके साथ ही साथ मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा नींबू, जिससे कि इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है और चावल भी गीला नहीं होगा, ये खिले खिले से चावल होंगे और चावल भी वाइट होगा। तो जिससे कि मैंने इसमें नींबू का रस डाल दिया है। और अब मैं इसे कवर करके हाई फ्लेम पे एक उबाल आने के लिए मैं इसे छोड़ दूँगी। मैंने फ्लेम हाई कर दिया, इसे कवर करके मैं छोड़ दे रही हूँ। आप देख सकते हैं एक उबाल आने के बाद आपको गैस मीडियम कर देना है, नहीं तो हाई फ्लेम में सारा पानी सूख जाएगा और चावल भी नहीं गलेगा और ये कड़ा कड़ा रह जाएगा, चावल अच्छे तरीके से नहीं गलेगा। तो आपको गैस करना है मीडियम फ्लेम और फिर इसे ढक के पकने के लिए छोड़ देना है। चावल को आपको तब तक पकने के लिए छोड़ना है जब तक कि पानी पूरे तरीके से सूख ना जाए चावल का, और इसके साथ साथ पानी भी सूख जाएगा क्योंकि हम लोगों ने पानी को मेजरमेंट करके डाला है चावल के हिसाब से। पानी सूखेगा और आपका चावल भी रेडी हो जाएगा। सो आप देख सकते हैं मैंने इसे रेडी कर लिया है। मैं मीडियम फ्लेम पे इसे छोड़ दिया था, दो से चार बार मैंने इसे चला के, और जो प्याज को मैंने रखा था उसे गार्निश कर लिया है। और साथ साथ मैंने ग्रीन चिली भी काट के ऐड कर दी। और ये फूड कलर है जो कि अगर आप डालना चाहें तो डालें, ना डालना चाहें तो ना डालें। तो फाइनली ये पुलाव रेडी है। बहुत ही सिंपल सी झटपट सी बन जाने वाली रेसिपी है और बहुत ही testy है। आप एक बार इस तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखें और आई होप आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। और मैंने कहा था कि मैं साथ साथ आपको chicken Korma की रेसिपी शेयर करूँगी। सो मैं जब मैरिनेट कर रही थी चिकन तो मैं उस टाइम वीडियो शूट करने भूल गई, तो अभी से आप यहाँ से देख लीजिए, मैं आपको बता दूँगी मैंने इसमें क्या क्या मैरिनेट करके रखा है। सबसे पहले मैंने कड़ एक कढ़ाई में तेल ले लिया है और ये जो मैंने प्याज कट करके रखे थे चार से पाँच प्याज, और इसके साथ साथ तेज पत्ता मैं ले रही हूँ, दो तेज पत्ते, और इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ, तेल में डाल दे रही हूँ। और प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई करके रखना है। तो मैं ये प्याज ऐड कर रही हूँ और मैं इधर आपको बता देती हूँ कि मैंने इसमें क्या-क्या मैरिनेट करके रखा है चिकन के साथ। तो मैंने चिकन के साथ थोड़ा सा दही डाला है मैंने, और धनिया पत्ती, थोड़ा पुदीने की पत्ती, हरी मिर्च और जो भी मसाले होते हैं वो सारे मसाले मैंने डाले हैं। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और नमक। और नींबू अगर आपके पास है तो आप नींबू भी थोड़ा सा एक टुकड़ा इसमें गार दें और इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ दें। इससे इसकी आप जब मैरिनेट ही करके छोड़ेंगे तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी आने लगती है। आप एक बार इस तरह ट्राई करके ज़रूर देखिए। चिकन बहुत ही अच्छा रेडी होता है, बहुत ही testy लगता है और बहुत ही जूसी सा बनता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ प्याज लाल हो रहा है और मैंने प्याज लाल करते समय इसमें नमक इसलिए नहीं डाला क्योंकि मैंने मैरिनेशन के टाइम में ही चिकन में नमक डाला है। और जब लास्ट में मैं टेस्ट करके देख लेना है, चेक कर लेना है कि नमक ठीक हुआ, नहीं तो आप ऊपर से भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें एक टमाटर काट के डाल रही हूँ। आप टमाटर मैरिनेशन के टाइम में ही डाल सकते हैं, नहीं तो आप इस टाइम पे भी डाल सकते हैं। तो मैंने दो हरी मिर्च डाल दी क्योंकि इसमें हरी मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। चिकन में हरी मिर्च के अगर आप प्याज लाल करते समय हरी मिर्च डालती है तो चिकन का टेस्ट और भी बढ़ जाता है, अगर आपको पसंद हो तो, नहीं तो फिर आप स्किप भी कर सकती है। तो ये हमारा प्याज रेडी हो गया है, लाल हो गया अच्छे तरीके से। और मैंने जो मैरिनेट करके वो चिकन रखा था, अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और कुछ नहीं करना है, बस इसे पकने के लिए छोड़ देना। हाँ, मैरिनेशन के टाइम में ही मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैरिनेट करते समय डाल दिया था। तो इसमें सारे मसाले ऑलरेडी दिए गए हैं, ऊपर से कोई भी मसाला नहीं डालना, बस प्याज लाल करके डाल देना है। और मैंने मैरिनेशन के टाइम में ही गरम मसाला पाउडर मैंने डाल दिया था, जो कि मैंने घर पे ही रेडी किया है गरम मसाला पाउडर। नहीं है अगर आपके पास तो बाहर से भी जो पैकेट में आता है गरम मसाला पाउडर या फिर खड़ा गरम मसाला, आप प्याज लाल करते समय ही सारा डाल दें और आप इस तरीके से इसे बना सकते हैं। इस टाइम हमें चिकन को लाल करना है तो फ्लेम थोड़ा हाई रखना होता है और इसे अच्छे फ्लेम में इसे अच्छे तरीके से भून लेना है और हल्का पानी देखिए फिर इसे गलने के लिए छोड़ देना है। बस फटाफट से हमारा चिकन भी रेडी हो जाएगा और हमारा पुलाव तो पहले ही रेडी हो चुका है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और ये भुनते भुनते ही गल जाएगा क्योंकि मैरिनेट होते समय ही चिकन बहुत अच्छी तरीके से मसाले में घुल गया था। और अब ये भुनाते भुनाते हल्का पानी भी सूख जाएगा और चिकन भी रेडी हो जाएगा। सो ये है चिकन और मैं इसे अब कवर करके छोड़ दूँगी। ये भुना भी जाएगा और साथ ही साथ ये गल भी जाएगा। और ये है गैस का फ्लेम हाई, ये साथ साथ भुनाएगा भी और गल भी जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये चिकन कितना ही testy लग रहा है देखने में। ये सारे तेल ऊपर आ गया है, जिससे कि ये पता चलता है कि चिकन अच्छे तरीके से भुन गया है। आप इस तरीके से भी चिकन को रख सकती हैं। अगर आपको भुना चिकन रखना है तो आप इस तरीके से रख के आप इसे टेस्ट कर सकती हैं। नहीं तो अगर आपको थोड़ा सा इसमें ग्रेवी रखना है तो आप इस टाइम पे इसे पानी दे के कवर करके रख दें। तो ये दोनों ही इसमें अच्छा लगता है, testy लगता है। सो मैंने इसमें थोड़ा सा हल्का सा पानी रखा है, पानी डाला है और आप देख सकते हैं ये रेडी हो चुका है। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। तो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।